नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel Kalam study में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे CTET का जो हाल ही में एग्जाम हुआ है, लेवल फर्स्ट का एग्जाम हुआ है, उस लेवल फर्स्ट का एग्जाम में जो सीडीपी का पार्ट है उस सीडीपी के पार्ट की आंसर की हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे। तो वीडियो को आप शुरू से लेकर अंत तक पूरा जरूर देखें। तो नीचे कमेंट करके हमें बताएं कि हमारा वीडियो आपको कैसा लगा, तो आपके कितने क्वेश्चन सीडीपी पार्ट में आपके सही हो रहे हैं। इसके अलावा दोस्तों जो मैथमेटिक्स का पार्ट है यानी गणित का भाग है, उसका वीडियो बनाकर भी हमने हमारे चैनल पर डाल दिया है, तो चैनल पर जाकर आप उसके आंसर की भी देख सकते हैं, या उसका लिंक दोस्तों आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूंगा। इसके बाद में जो पर्यावरण अध्ययन का पार्ट है उसका अगला वीडियो जल्दी ही पंद्रह बीस मिनट बाद में आ जाएगा, तो वो भी आप इसको देख लेना। तो अब हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र का एक से लेकर तीस नंबर तक क्वेश्चन है, उन क्वेश्चनों के बारे में चर्चा करेंगे। तो इससे पहले दोस्तों आपसे एक निवेदन है, यदि आपने अभी तक हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें, सभी दोस्तों के साथ अधिक से अधिक से शेयर जरूर कर दें। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए लाल सब्सक्राइब के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो उसके पास जो बेल आइकॉन घंटे का साइन है उस घंटे के साइन को भी जरूर दबा दें, जिससे जो सेकंड लेवल का पेपर होगा उसके आंसर की भी जल्दी जितने जब भी आएगी आते ही तुरंत आपको उसकी उपलब्धि करवा दी जाएगी, तो वह भी आप देख सकते हैं। तो अब शुरू करते हैं Child Development & Pedagogy का जो फर्स्ट क्वेश्चन है वह क्वेश्चन देखते हैं। तो क्वेश्चन क्या दोस्तों, क्वेश्चन है छात्र केंद्रित शिक्षा शास्त्र की क्या विशेषता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो हम डायरेक्ट क्वेश्चन और आंसर करेंगे, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। तो तुरंत आप अपना पेपर लें और उसमें मिला लें। तो क्वेश्चन आप अपने आप देख लेना। मेरे पास जो पेपर है दोस्तों वह ओ कोड का है, यानी जो ओ कोड का पेपर है वह पेपर है। तो उसमें आप आपके पास पी कोड का होगा या अन्य किसी कोड का होगा, तो क्वेश्चन आप मैच कर लें, क्वेश्चन उसमें आपको आगे पीछे मिल जाएंगे। तो क्वेश्चन नोट कर लीजिए, छात्र केंद्रित शिक्षा शास्त्र की क्या विशेषता है। तो इसका राइट आंसर जो होगा वह हो जाएगा दोस्तों बच्चों के अनुभवों को प्रमुखता देना, इसका सही उत्तर हो गया। नेक्स्ट है संवेग एवं संज्ञान एक दूसरे से रिक्त स्थान है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ये हो गया स्त्रीहीन यानी इंटरवोवन विथ, ये इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट है संरचनावादी ढांचे में अधिगम प्राथमिक रूप से, ऑप्शन दिए गए हैं। तो अधिगम प्राथमिक रूप से क्या होगा दोस्तों, तो ये प्राथमिक रूप से अवबोधन की प्रक्रिया पर केंद्रित है। तो ये दो नंबर इसका सही उत्तर हो गया। तो ये आप अपने आंसर की में आप मैच कर लीजिए, तो नीचे कमेंट करके हमें बताएं कि हमारा वीडियो आपको कैसा लगा। नेक्स्ट है अनेक घटनाओं के बारे में बच्चों के द्वारा बनाए गए सहजानुभूत सिद्धांतों के संदर्भ में से एक शिक्षिका को क्या करना चाहिए। तो एक शिक्षिका को क्या करना चाहिए दोस्तों, तो ये उनको दोस्तों प्रतिकूल प्रमाण एवं उदाहरणों को प्रस्तुत करके बच्चों को इन सिद्धांतों की चुनौती देनी चाहिए। तो ये इसका राइट आंसर हो गया।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है, बच्चों को अधिगम गतिविधियों में भागीदारी करने के लिए लगातार पुरस्कार देना व दंड का प्रयोग करने से क्या प्रभाव पड़ता है? इससे दोस्तों बच्चों में जो है वह अधिगम में बच्चों की स्वाभाविक अभिरुचि तथा जिज्ञासा कम होती है। तो ये दो नंबर इसका सही उत्तर हो गया। इस आंसर आप नोट कर लीजिए, क्वेश्चन आप देख लीजिए, मैच कर लीजिए, उसके बाद में आंसर मिला लीजिए। नेक्स्ट है, संरचनावादी सिद्धांतों के अनुसार अधिगम के बारे में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? तो कौन सा कथन है वह सही है? तो इसका राइट हो जाएगा अधिगम सक्रिय विनियोजन के द्वारा ज्ञान की संरचना की प्रक्रिया है। तो ये इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट है, विद्यार्थियों को स्पष्ट उदाहरण एवं गैर उदाहरण देने के क्या परिणाम है? तो विद्यार्थियों को स्पष्ट उदाहरण एवं गैर उदाहरण देने के जो परिणाम है वह दोस्तों है अवधारणात्मक परिवर्तनों को प्रोत्साहित करने के लिए एक प्रभावशाली तरीका है। तो ये इसका राइट आंसर हो गया। अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो क्वेश्चन क्या है, एक प्राथमिक विद्यालय की अध्यापिका बच्चों को एक प्रभावशाली समस्या समाधानकर्ता बनने के लिए किस प्रकार से प्रोत्साहित कर सकती है? तो ये किस प्रकार से प्रोत्साहित कर, कर सकती है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? तो इसका राइट आंसर हो जाए हो गया बच्चों को सहजानुभूत अनुमान लगाने के लिए प्रोत्साहित करके तथा उसी पर आधारित विचार मंथन करके इसका राइट आंसर हो गया। अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी प्रथाएं सार्थक अधिगम को बढ़ावा देती हैं? तो कौन सी प्रथाएं जो है सार्थक अधिगम को बढ़ावा देती हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ये चार नंबर सेकंड यानी थर्ड। तो ये इसका राइट आंसर हो, हो गया। तो ये नौ नंबर का क्वेश्चन है, इसमें तो आप में क्रम चेंज होगा क्वेश्चन का, बाकी क्वेश्चन यही होगा। क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? सेकंड एंड थर्ड इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट है, शिक्षक बच्चों की जटिल अवधारणाओं की समझ को किस प्रकार सहज कर सकते हैं? तो शिक्षक बच्चों की जटिल अवधारणाओं की समझ को किस प्रकार से सहज कर सकते हैं? इसका राइट आंसर होगा दोस्तों अन्वेषण एवं परिचर्चा के लिए अवसर उपलब्ध करा के, यह इसका सही उत्तर हो गया। अगला क्वेश्चन है, व्यक्तिगत विभिन्नताओं का प्राथमिक कारण क्या है? तो जो व्यक्तिगत विभिन्न जो विभिन्नताएं हैं उनका प्राथमिक कारण क्या होगा? उनका प्राथमिक कारण होगा दोस्तों ये होगा आनुवांशिकता एवं पर्यावरण के बीच जटिल पारस्परिक क्रिया, उसका राइट आंसर होगा। तो ग्यारह नंबर के क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो गया? दो नंबर इसका सही उत्तर हो गया। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा द्वितीयक समाजीकरण एजेंसी का उदाहरण है? तो कौन सा है? विद्यालय एवं मीडिया, मीडिया एवं पास पड़ोस, परिवार एवं पास पड़ोस, परिवार एवं मीडिया। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो विद्यालय एवं मीडिया इसका सही उत्तर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है, निम्नलिखित अवधि में से किसमें शारीरिक वृद्धि एवं विकास तीव्र गति से घटित होता है? तो किसमें होता है? तो ये होता है दोस्तों शैशवावस्था एवं प्रारंभिक बाल्यावस्था में। तो ये इसका सही उत्तर हो गया। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा विकास का सिद्धांत नहीं है? तो कौन सा जो है विकास का सिद्धांत नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो गया दोस्तों विकास सार्वभौमिक तथा सांस्कृतिक संदर्भ इससे प्रभावित नहीं करते हैं, ये इसका सही उत्तर हो गया। नेक्स्ट है, कक्षा में परिचर्चा के दौरान एक शिक्षक प्राय लड़कियों की तुलना में लड़कों पर अधिक ध्यान देता है, यह किसका उदाहरण है? अध्यापक जो है वह लड़कियों की तुलना में लड़कों पर अधिक ध्यान देता है, ये दोस्तों जेंडर पक्षपात का उदाहरण है। तो ये तीन नंबर जेंडर पक्षपात इसका राइट आंसर हो गया। तो पंद्रह नंबर का क्वेश्चन का हो गया जेंडर पक्षपात। नेक्स्ट है, बच्चों में जेंडर रूढ़िवादिता एवं जेंडर भूमिका अनुरूपता को कम करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी पद्धति प्रभावशाली होती है? तो कौन सी पद्धति है वह प्रभावशाली होती है? तो ये दोस्तों जेंडर पक्षपात के बारे में परिचर्चा है, ये पद्धति प्रभावशाली होती है। दोस्तों आपको इस वीडियो की पीडीएफ फाइल चाहिए या CTET के दोनों पेपरों के जो आंसर की है वह पीडीएफ के रूप में चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन में हमारे Telegram ग्रुप का लिंक दिया हुआ है, वहां पर चले जाएं, जहां पर आपको Telegram ग्रुप में आपको पीडीएफ फाइल की लिंक आपको वहां पर मिल जाएगी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस मनोवैज्ञानिक ने बच्चों को ज्ञान से सक्रिय जिज्ञासु के रूप में देखते हुए उनके चिंतन पर सामाजिक एवं सांस्कृतिक विषय वस्तुओं के प्रभाव को महत्व दिया? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो ये हो जाएगा दोस्तों लेव वाइगोट्स्की। तो ये लेव वाइगोट्स्की इसका सही उत्तर हो गया। नेक्स्ट है, भाषा के अर्जन एवं विकास के लिए सर्वाधिक संवेदनशील अवधि कौन सी है? तो सर्वाधिक संवेदनशील जो अवधि है उसका क्या नाम होगा? तो ये होगा प्रारंभिक बाल्यावस्था है, यह सर्वाधिक संवेदनशील अवधि होती है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी लॉरेंस कोलबर्ग के द्वारा प्रभावित नैतिक विकास की एक अवस्था होती है? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों सामाजिक अनुबंधन अभिविन्यास, इसका सही उत्तर हो गया। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित व्यवहारों में से कौन सा जीन पियाजे के द्वारा प्रस्तावित मूर्त संक्रियात्मक अवस्था को विशेषित करता है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो ये संरक्षण एवं कक्षा समावेशन इसका राइट आंसर हो जाएगा। थोड़ा धुंधला है लेकिन मैं बोल दे रहा हूं, आप इसको नोट कर लीजिए। नेक्स्ट है, बच्चों के संज्ञानात्मक विकास के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सी पियाजे की संरचना है? तो ये इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों स्कीमा। तो ये तीन नंबर इसका सही उत्तर हो गया। दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर कर दें, यदि आप वीडियो देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक कर दें, अपने सभी दोस्तों के साथ सभी अपने व्हाट्सएप ग्रुपों में इसे शेयर जरूर कर दें जिससे सभी तक ये वीडियो पहुंच पाए। तो अगला आंसर की हम जल्दी आपके लिए लेकर आएंगे। नेक्स्ट है, जिगसॉ पहेली को करते समय ये पांच वर्ष की नजमा स्वयं से कहती है नीला टुकड़ा कहाँ है? नहीं यह वाला नहीं, गाढ़े रंग वाला, जिससे यह जूता पूरा बन जाएगा। इस प्रकार की वार्ता को वाइगोट्स्की किस तरह संबोधित करते हैं? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों व्यक्तिगत वार्ता। तो व्यक्तिगत वार्ता इसका सही उत्तर हो गया। अगला जो क्वेश्चन है, वह है बच्चों को संकेत देना तथा आवश्यकता पड़ने पर सहयोग प्रदान करना निम्नलिखित में से किसका एक उदाहरण है? तो ये इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर दोस्तों पाड़ या ढांचा है, ये इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट देखते हैं, रूही हमेशा समस्या के एकाधिक समाधान के बारे में सोचती है, इनमें से काफी समाधान मौलिक होते हैं। रूही किन गुणों का प्रदर्शन कर रही है? तो रूही है वह किन गुणों का प्रदर्शन कर रही है? रूही दोस्तों सृजनात्मक विचार का प्रदर्शन कर रही है। नेक्स्ट है, आकलन का प्राथमिक उद्देश्य क्या होना चाहिए? तो आकलन का जो प्राथमिक उद्देश्य है वह दोस्तों संबंधित अवधारणाओं के बारे में बच्चों की स्पष्टता तथा भ्रांतियों को समझना होना चाहिए। नेक्स्ट है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा बुद्धि के बारे में सही कथन है? तो कौन सा कथन बुद्धि के बारे में सही है? दोस्तों बुद्धि बहुआयामी है तथा जटिल योग्यताओं का एक ही समूह है, ये इसका सही है। नेक्स्ट है, पठन वैफल्य बच्चों को प्राथमिक लक्षण का क्या है? पठन वैफल्य बच्चों के प्राथमिक लक्षण क्या होते हैं? तो इनका जो प्राथमिक लक्षण होते हैं वह होते हैं दोस्तों दरा, जो धारा प्रवाह पढ़ने की अक्षमता है, ये इसके प्राथमिक लक्षण होते हैं। नेक्स्ट है, शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 में उल्लेख की गई समावेशी शिक्षा की अवधारणा निम्नलिखित में से किस पर आधारित है? तो ये किस पर आधारित है? ये दोस्तों मुख्यतः व्यावसायिक शिक्षा उपलब्ध करा करके अशक्त बच्चों को मुख्य धारा में शामिल करना इसका राइट आंसर हो गया। अब मात्र दो क्वेश्चन बचे हैं। नेक्स्ट है, शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में वंचित समूह से संबंधित विद्यार्थियों के द्वारा सहभागिता कम होने की स्थिति में एक शिक्षक को क्या करना चाहिए? तो एक शिक्षक को दोस्तों क्या करना चाहिए? इसका राइट आंसर जो है वह होगा अपनी शिक्षण पद्धति पर विचार करना चाहिए तथा बच्चों को सहभागिता में सुधार करने के लिए नए तरीके ढूंढने चाहिए। ये इसका राइट आंसर हो गया। अब अंतिम क्वेश्चन सीडीपी का देख लेते हैं। ये होगा, एक समावेशी कक्षा में एक शिक्षक को विशिष्ट शैक्षिक योजनाओं को ऑप्शन दिए गए हैं, तो इनमें से राइट आंसर क्या हो जाएगा? सक्रिय रूप से तैयार करना चाहिए। तो ये दोस्तों Child Development & Pedagogy का अपने पार्ट कर लिया, तीस क्वेश्चन सारे हमने कर लिए। इन तीस क्वेश्चन में से आपके कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं वह आप हमें नीचे कमेंट करके बता सकते हैं। दोस्तों वीडियो को लाइक करें, सभी दोस्तों के साथ शेयर करें और अगली जो Answer Key है, जो एनवायरनमेंट की अपने पर्यावरण अध्ययन की जो Answer Key होगी वह तुरंत ही हम नेक्स्ट वीडियो में हम आपके लिए लेकर आएंगे। तो मैथमेटिक्स के Answer Key हमने डाल दी है, इसके बाद में जो लेवल सेकंड का पेपर होगा उसके Answer Key भी हम जल्द ही आपके लिए लेकर आएंगे। तो हमारे साथ बने रहें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें तथा चैनल को नीचे दिए गए लाल सब्सक्राइब के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो उसके पास जो बेल आइकॉन घंटे का निशान है उस घंटे के निशान को भी आप जरूर दबा दें, जिससे हमारे आगे आने वाले सभी वीडियो की जानकारी आप तक पहुंच सके। धन्यवाद दोस्तों।